Welcome student, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Ooplar guru पे। दोस्तों आज बात करने वाले हैं जयप्रकाश विश्वविद्यालय में जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पे एडमिशन लेने के लिए इच्छुक थे, और दोस्तों बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने एडमिशन ले लिया है वहाँ पे, लेकिन दोस्तों ऐसे भी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका कि एडमिशन अभी तक नहीं हो पाया है। तो आपको बता दें कि यहाँ पे बहुत बड़ी अपडेट आपके लिए है, क्योंकि अगर आप jp university में एडमिशन लेना चाहते हैं और अभी तक ऐसा आप एडमिशन नहीं ले पाए हैं किसी भी कॉलेज में, तो दोस्तों आप जाके कभी भी किसी भी कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। क्या है पूरी खबर आपको यहाँ पे दिखाने वाले हैं। हालांकि दो दिन पहले ही ये अपडेट जारी कर दिया गया था, लेकिन अभी तक अगर आपके पास नहीं पहुँचा है, आप एडमिशन तो ले ही सकते हैं, लेकिन अगर आपने एडमिशन ले लिया है लेकिन आपको अपना कॉलेज पसंद नहीं है तो चेंज कर सकते हैं, अगर आपको अपना सब्जेक्ट पसंद नहीं है तो चेंज कर सकते हैं। पहली बार पहली बार इस तरह से आपको ऑप्शन दिया गया है, इसलिए इसका लाभ उठाइए ज़्यादा से ज़्यादा। पूरे के पूरे वीडियो में बात करने वाले हैं। देखिए, अगर आप jp university में अभी तक एडमिशन नहीं लिए हैं लेकिन लेना चाहते हैं, तो एक भी स्टूडेंट्स ऐसा नहीं होना चाहिए जो कि एडमिशन लेना चाहता है और अभी तक नहीं लिया है, क्योंकि सभी के सभी अभी बहुत सारा सीट खाली बचा हुआ है। और यहाँ पे jp university ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके ऐलान कर दिया है कि अगर आपने एडमिशन नहीं लिया है तो कॉलेज में जाके एडमिशन ले लीजिए। देखिए दोस्तों, ये लेटेस्ट आर्टिकल आपको देखने के लिए मिलेगा। देखिए ऊपर सबसे ऊपर लिखा हुआ है कि इकतीस हज़ार दो सौ अड़तालीस सीटों को भरने में लगा सात माह से भी अधिक समय। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि रिक्त सीट से दुगना भरा गया आवेदन, यानी जितना सीट खाली था उससे दुगना आवेदन भरा गया, लेकिन फिर भी सीट भरने में लग रहा है समय, लेकिन फिर भी सीट जो है वो भरा, अभी तक सारा का सारा सीट नहीं भरा गया, जबकि आवेदन के समय दुगना सीट भरा गया था। तो इसका मतलब दोस्तों आप जो समझ सकते हैं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने जिन्होंने कि अपना अपना आवेदन तो दे दिया लेकिन एडमिशन नहीं करवा रहे। तो ऐसे में वो स्टूडेंट्स जो कि बहुत ही ज़्यादा इच्छुक है कि एडमिशन जाके करवा लें, तो अपना अपना एडमिशन जाके आप लोग करवा करवा लीजिए जल्दी से जल्दी जाके। और यहाँ पे जैसा कि आप लोग हम पढ़ते हैं, जैसे कि आप लोग इसको समझिए कि विदित हो कि विश्वविद्यालय में स्नातक के अंतर्गत चौबीस विषयों में पढ़ाई होती है। इस विषय में छपरा, सिवान, गोपालगंज के अंगीभूत व संबद्ध कॉलेजों में भी अभी इकतीस हज़ार दो सौ अड़तालीस सीटें मौजूद हैं। अभी भी इकतीस हज़ार दो सौ अड़तालीस सीटें मौजूद हैं इन कॉलेजों में। यहाँ यहाँ की जो छपरा, सिवान, गोपालगंज के जो कॉलेजेस हैं, यहाँ पे इकतीस हज़ार दो सौ अड़तालीस सीटें मौजूद हैं। वर्तमान सत्र में इन सीटों पर नामांकन के लिए बासठ हज़ार छात्रों ने अप्लाई किया था। निर्धारित सीटों से दुगना आवेदन आने के बावजूद कुल सीटों को भरने में सात माह से अधिक का समय लग गया। और विश्वविद्यालय ने हाल में जो लिस्ट जारी की है उसके अनुसार अभी पाँच हज़ार आठ सौ तिरानवे सीटें मौजूद हैं, जो कुल सीटों का करीब बीस प्रतिशत है। राज्य के कई विश्वविद्यालयों ने पहली व दूसरी लिस्ट के नामांकन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद स्पॉट एडमिशन की प्रक्रिया अपनाई थी, जिस कारण निर्धारित शेड्यूल के तहत नामांकन पूरा करने में आसानी हुई थी। तो दोस्तों अभी भी आप लोग अपना जो है आप लोग समझ सकते हैं कि स्पॉट एडमिशन जो है वो अभी भी है और आप लोग जाके अपना जल्दी से जल्दी एडमिशन आप लोग करवा सकते हैं। अभी भी पाँच हज़ार मतलब ऑलमोस्ट छः हज़ार सीटें खाली हैं। आप लोग जिस, और देखिए इससे जस्ट पहले वाला अगर आप लोग हमारे चैनल को ओपन करके वीडियो देखेंगे तो वहाँ पे साफ साफ एक ऐसा आप लोग को तरीका बताया गया है कि आप लोग अगर घर में बैठे हैं तो घर में बैठे पता कर सकते हैं कि कौन से कॉलेज में कौन से कौन से सब्जेक्ट के लिए जगह खाली है कि नहीं। अगर क्या पता आप किसी कॉलेज में जाते हैं, डी ए वी कॉलेज में जाते हैं या फिर किसी भी जगदम कॉलेज में जाते हैं, तो वहाँ पे अगर आप किसी फिजिक्स लेने जाते हैं या फिर इकोनॉमिक्स लेने जाते हैं तो आपको पहले से पता होना चाहिए कि आपके उस कॉलेज में उस चीज़ के लिए सीट खाली है कि नहीं। बात यहाँ पे इक्कीस चौबीस के स्टूडेंट्स के लिए की जा रही है, आप लोग ध्यान से सुनिए, उसमें सीट खाली है कि नहीं। तो यहाँ पे सब कुछ ऑनलाइन हो रहा है और आप लोग जाके उस वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं कि किस तरीके से आप लोग देखिए उस वो जो वीडियो है उसका लिंक आपको इस वीडियो के लास्ट में देखने के लिए मिलेगा, या फिर ये वीडियो जैसे ही ख़त्म होगी वहीं पे आपको वीडियो भी दिखने लग जाएगा। तो उस पर आप लोग क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं कि किस कॉलेज में सीट कहाँ पे खाली है, खाली है भी या फिर नहीं है। तो आप लोग को कॉलेज में जाके पता करने की ज़रूरत नहीं, सारा कुछ ऑनलाइन ही आपको वहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये दोस्तों के लिए, सभी के सभी स्टूडेंट्स के लिए लास्ट वार्निंग है कि अगर अभी तक नहीं लिया है एडमिशन तो जाके ले लीजिए। पाँच हज़ार सीट्स अभी भी jp university में खाली, ऐसी पाँच छः हज़ार सीट्स ऐसी jp university में भी खाली पड़ा हुआ है। तो दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछिए इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए उन स्टूडेंट्स के पास, उन ग्रुप्स में शेयर करिए जहाँ पे कि jp university के स्टूडेंट्स हैं, वहाँ पे इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछिए। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पे jp university के हज़ारों स्टूडेंट्स हैं। वीडियो का उस ग्रुप का लिंक आपको, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों आपको बता दें कि सारे के सारे अपडेट्स आपको jp university के हमारे चैनल पर देखने के लिए मिलते हैं, चाहे वो किसी भी सेशन के अभी तक नहीं जुड़े हुए थे। तो दोस्तों अगले अपडेट आने से पहले अभी के अभी नीचे लाल रंग का एक सब्सक्राइब बटन है उसको दबा दें और बगल में एक बेल आइकन है उसको ऑल पे ज़रूर क्लिक कर दें। तो जैसे ही नया नेक्स्ट अपडेट आता है मिलते हैं उस नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसे कोई भी अपडेट jp university जारी करता है उसके साथ। तब तक के लिए नमस्कार।